लोकसबद चुनाव में कॉंग्रिस को करारी हार मिली है और इस हार की जिम्मिदारी लेते हुए कॉंग्रिस अध्यक्ष राहूल गांदी ने अपने स्तीफे की पेश कश की है इस स्तीफे से पूरे देश भर के कॉंग्रिस नेताओं में खलबली मची हुई है कॉंग्रस अध्यक्ष अपने स्तीफे को वापस नहीं लेना चाहते हैं जबकि कॉंग्रस की तमाम नेता राहूल को ही अध्यक्ष बने रहने के पक्ष में है उत्राखर में कॉंग्रस नेताओं ने एक बैठक बुला कर इस पर मंथन किया और एक प्रस्ताओ पारत किया जिसमें सभी ने सरसम्मती से प्रस्ताओं में राहूल गांधी को अध्यक्ष बने रहने की बात कई है कॉंग्रस नेताओं को लगता है कि राहूल गांधी अध्यक्ष नहीं रहेंगे तो पार्टी तूट सकती है इसलिए कॉंग्रस को बचाने के लिए राहूल गांदी के अध्यक्ष बने रहना जरूरी है कॉंग्रस अध्यक्ष राहूल गांदी के नेतरत में लोकसवा चुनाव बड़ी मजबूती के साथ लड़ा गया भले ही हम चुनाव हार गए हो लेकिन इस चुनादी पूर्ट दौर में राहूल गांदी कॉंग्रस के अध्यक्ष बने रहे आज कॉंग्रस के तमाम परिष्ट साथी या कॉंग्रस मौन में मुपस्थित हुए और एक प्रस्ताव हमने पारित क्या है कि राहूल गांदी जी देश की इंदिकर परिष्टितियों में कॉंग्रस अध्यक्त में कारी करते रहे और पूरी कॉंग्रस भाणदी जी के साथ ख़शनी आज कि लिए क्या के रही है बेजेफी के ही प्रदिश क्या कह रहे है तो अगर मैं उसकी चर्चा करंगा तो तो पिर उचल नहीं यह वह क्या कर्ष्ट्व काम है कंग्रेस पंचा चुनों के पूरी तरिके से तयार है। कॉंग्रेस के सीनियर लीडर्स की एक वाइशत प्रूम और जो हमारे सीनियर लीडर्स बहार हैं अपने छेत्रू में हैं उनसे टेलीफॉन से बातचीत पी जही चाहिंद्र एर्देश जी हों तरण महरा हों दूसे लोग हो अमारे पूर मंत्रियों से भी फ्रेंचल ऑगनाइ और हम लोगों ने निर्णे लिया कि उत्राखन कॉंग्रेस सर्वशम्मत इसे यह अन्रोद करे माने राहूल गांजी जी से कि वो कॉंग्रेस के अठ्यक्ष्पत पर बने रहे हैं हम सब लोगों का यह सर्वशम्मत मत था कि राहूल गांजी जी ने चुनाव में और चुनाव से पहले संगतन को शक्री श्रूप देने में अथक परिश्रम मेहनत की है और एक विपक्ष का चुनावी नरेटिब तयार किया जो हिंदुस्तान की जनता का नरीटिक था जिसमें रोजगार का सवाल था खेती का सवाल गिरते होए उद्योगों को सभालने का सवाल था जिसमें आंत्रिक सुरक्ष्या में जो गिरावट आ रही है उसको कैसे सुधा करा जाए जिसमें महीला सवसक्ति करण से लेकर बहुत सारे ऐसे जो सामानी लोगों के भारत के मुद्दे हैं वो मुद्दे समले थे उनको आगे लाए जनता का मत विपरीत रहा लेकिन हमारा मानना यह था कि जो बातें राहुल जी उभार करके लाएं जिन सवालों को के लिए और विबक्ष के लिए एक सहारे के तौर पर हैं और राहुल जी उसके प्रेणिता हैं चाहे वो ज्याय की यूजना हो दूसी यूजना हो इसलिए कॉंग्रेस को देश को और प्रतिवक्ष को तीनों को राहुल गांदी जी के नहीं तुत्रियाफ किता है तो हमने के फैश्रा किया कि हम भी देश के कॉंग्रेस जनूं के इस अंरोद के सांथ उत्राखन कॉंग्रेस को सम्रित करें कि राहुल जी इस चुनौती पूर्ण दौर में हमारा नेत्वितु करें और हमने संकल्ब लिया है कि हम उनकी वनुभावना के अंरोब अपने संगठन को भी और अपने आपको भी डासूट लेविल तक गाओं और मौले के लेविल तक भी पार्टी के संग्धन को तयार करें कि हमारे इस्ट्राश्वी पूरों मुख्य मंत्री अरी शाओ जी का फोन आया था कि अगर थोगा समय है तो थोगा हम PCC में हमारे ये शुश्वी अद्यक्ष जी हुए है परितम सिंग जी तो वर्तमान में जो इस्तिती बनी है चुनाओं के बाद और कॉंग्रिस में भी जैसे राहुल गान्दी जी ने अपने अद्दिक्ष पत के बादें की हैं तो उस पर विचार विमर्स हुआ कि हम लोगे को क्या करना चाहिए और उसमें कुछ विचार विमर्स के उपरांद हम लोग कुछ निर्वें पर पहुंचे उसके बारे मेरी ख्याल से हमारे मानने अगर कहींगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा लेकिन हम सब की और देख्दिकत रूप से मेरी विए मंसा है कि इस समय जो परिस्तियां बनी हैं राहुल गांदी जी को अपने इस्टीवेब पर जोर नहीं देना चाहिए वो हमारे सर्माने नीता हैं कि उन्होंने को खरा करने में हम घुजरात में थोगा समतों से पीछे रहे गए मद्यपर्देश राजस्थान चतीस गड़ में जिसने से को खरा खरने का काम क्या चुनाव जीते जाते हैं हारे जाते हैं और अगर हम स्तिफ़ों पर इस बात करें तो फिर्ट्व सभी कंग्री पूरी कांगर्स पार्टी कांगर्स पार्टी नहीं रहेगी तो हमारी मेरी बेक्तिरत रूप से यह निवेदन है उत्रकंड के कॉंग्रेस जनों के भी केच्छा है जिन से मैंने बात चीत किया है जिला देख्षयों से सब लोगों से कि राखुल गांदी जी को अपने पत पर बने रहना चाहिए जो है कि क्या को तरस्ता बनाइए जाए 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 है